जय साई राम, मैं हूँ किरण, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही कलरफुल और आसान रेसिपी, पाँच मिनट में बनने वाले साबूदाने के पापड़ की रेसिपी। ना साबूदाने को उबालना, ना पीसना, ना बेलना, बिना किसी झंझट और कम मेहनत में बनने वाले टेस्टी से पापड़ की रेसिपी, जो बहुत ही टेस्टी हैं। देखिए कितनी सुंदर लग रहे हैं ये। सुंदर दिखने के साथ साथ ये टेस्टी भी हैं, बहुत टेस्टी हैं। तो चलिए फिर हम रेसिपी को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर साबूदाने को चार से पाँच घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। भीगने के बाद देखिए दबाने से दब जाते हैं आसानी से। हम डालेंगे आधी चम्मच नमक। नमक हम कम ही डालेंगे क्योंकि पापड़ में नमक कम ही डालना चाहिए, क्योंकि सूखने के बाद उसमें टेस्ट ज़्यादा हो जाता है। अब इसको हम चार पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। एक वाइट ही रहने देंगे और तीन में हम कलर मिला लेंगे। एक में मिलाएंगे green, red और येलो। कलर डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप जो कलर मिलाना चाहें वो मिला लीजिएगा। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम लेंगे एक इडली का सांचा, उसको अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेंगे और एक पतली सी साबूदाने की लेयर हम इसमें बिछा देंगे। मैंने गैस पर पानी भी उबलने के लिए रख दिया है स्टीम होने के लिए, जब तक हम सारे सांचों को फिल कर लेते हैं। इसी तरह से मैंने वाइट वाले साबूदाने भी रख लिए हैं। अब हम इन्हें सांचे में रख देंगे और ढक्कन लगा देंगे और दो मिनट तक हम इसे पका लेंगे। हमें इन्हें ट्रांसपेरेंट होने तक पकाना है। देखिए हमारे पापड़ हो गए हैं तैयार। हम इन्हें चाकू की सहायता से निकाल लेंगे। सांचे से निकालने के बाद इसे दो मिनट ठंडा होने दें, फिर हम इसे निकालेंगे, नहीं तो ये टूट जाएंगे। देखिए कितने आसानी से निकल गए हैं। इसी तरह से हम सारे पापड़ तैयार कर लेंगे। ये देखिए, देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ये। इसी तरह से हम कलर वाले भी पापड़ बना लेंगे। ये बहुत आसानी से निकल जाते हैं, बस इन्हें एक बार ग्रीस करना है। अब देखिए हमारे सारे तैयार हो गए। अब हम इनको एक दिन धूप में सुखा लेंगे। अब मैं आपको इनको तल के दिखाती हूँ। सारे पापड़ को मैंने एक दिन अच्छी कड़क धूप में सुखा लिया था। ये देखिए, इसी तरह से मैं कलरफुल वाले भी तल के दिखाती हूँ आपको। है ना ये बहुत ही आसान रेसिपी। तो फटाफट से आप भी ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये कैसे लगे। और यदि अच्छे लगे हों तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, धन्यवाद।